नमस्कार ट्रेडर्स, मैं आपका दोस्त एडवोकेट आयुष अग्रवाल और आज की इस Natural Gas की वीडियो में आप पूरा एनालिसिस सीखेंगे इस हफ्ते Natural Gas किस डायरेक्शन में जा सकती है। बहुत ही क्रूशियल लेवल पे ट्रेड कर रही है, तो वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना ताकि आप मेरे एनालिसिस का पूरा बेनिफिट उठा पाओ। वीडियो काफी दिन बाद मैं डाल रहा हूँ Natural Gas में क्योंकि मैं हॉलीडेज पे था। अभी देखते हैं, आप देखो ये वीकली chart natural gas का लगा हुआ है और यहाँ पे ध्यान से अगर आप देखो Natural Gas लगातार बियरिश फेज में चल रहा है। एक बार इसने यहाँ पे दो बुलिश कैंडल उठा बना के कोशिश करी थी ऊपर जाने की, फिर लगातार ये नीचे चलना स्टार्ट हो गया। यहाँ पे Natural Gas देखो दो ग्रीन कैंडल बनाई इसने, फिर ये रेड कैंडल इसके नीचे क्लोज हो गई, ये रेड रेड और ये फिर रेड के अंदर ग्रीन और अभी लगातार रेड ही बना रहा है अगर आप ध्यान से देखें तो। ओवरऑल हमें क्या लग रहा है, और यहाँ पे अगर आप देखो एक सपोर्ट भी है, 163.40 रुपीज से बाउंस हुआ है मार्केट और एक बहुत अच्छा लेवल है और लगातार अपने सपोर्ट के आसपास ही ट्रेड हो रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है पर्सनल लेवल पे अगर इस हफ्ते भी मार्केट अगर इस लेवल को काट के ऊपर नहीं निकलता, जो कि 201 रुपए का लेवल है, 201 रुपीज का लेवल है, अगर इसको काट के ऊपर नहीं क्लोजिंग नहीं देता तो मार्केट दोबारा मंदी में चले जाएगा। हो सकता है 135, 136 के भी लेवल नीचे की तरफ दिखाए, ये अगर लेवल ब्रेक होता है। जिन लोगों ने पोजीशन अपनी यहाँ कहीं यहाँ कहीं यहाँ कहीं यहाँ कहीं यहाँ कहीं बाय बनाई होगी, उनके स्टॉप लॉस यहाँ पे पड़े हुए होंगे, स्टॉप लॉसेस, यानी कि वो लॉस में पोजीशन काटेंगे, कहीं ना कहीं लॉस में पोजीशन काटेंगे तो मार्केट और ज्यादा नीचे की तरफ क्रैश होगा, नीचे की तरफ क्रैश होगा, सेलिंग प्रेशर जनरेट होगा, मार्केट और नीचे जा सकता है फिर, ठीक है। तो कोशिश करिए अगर आपको यहाँ से नीचे उतरता हुआ लगे आप, ठीक है, स्टॉप लॉस ऑर्डर वहां पे डाल सकते हो जिन्हें फ्रेश पोजीशन मार्केट में बनानी है, तो कोशिश करिए इसके नीचे अपनी सेल की ही पोजीशन बना के चलें 163 रुपीस के नीचे, 163, 162 रुपीस के नीचे। नीचे की तरफ जो लेवल्स रहेंगे, अगर आप यहाँ कहीं शॉर्ट की पोजीशन बना रहे हो तो नीचे की तरफ लेवल्स रहेंगे आपके 155, 150, 140 और उसके भी नीचे जा सकता है 136 रुपीस के लेवल तक। 136 रुपीस का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है मार्केट में, वहां से एक आपको शॉर्ट कवरिंग अच्छी खासी देखने को मिल सकती है। तो यहाँ तक भी अगर आप देखो लगभग मार्केट 30 पॉइंट का फॉल हो जाएगा अगर यहाँ से भी गिरेगा तो 40 पॉइंट का बल्कि फॉल हो जाएगा। अभी 173 रुपीस के आसपास ट्रेड हो रहा है। अभी पोजीशन मैं डेली चार्ट्स पे आपको दिखा रहा हूँ। डेली चार्ट्स पे अगर आप ध्यान से देखो, ये मैंने 20 डेज का मूविंग एवरेज लगा रखा है और लगातार इसके नीचे ही ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है मार्केट। पोजीशन मार्केट में क्या रही, बुलिश एंगल्फिंग बना के मार्केट ऊपर गया, फिर दोबारा यहाँ से गिरा, यहाँ थोड़ा कंसोलिडेट हुआ, फिर एक फॉल हमें देखने को मिल रहा है। अभी पोजीशन यहाँ पे क्या बनाई जा सकती है, आप यहाँ पे देखो, अगर मार्केट यहाँ तक आता है 190, 173 के ऊपर चल रहा है, के आसपास चल रहा है। अगर इस मूविंग एवरेज को काट के ऊपर निकलता है, जो मूविंग एवरेज की लाइन है लगभग है वो वो लेवल 192 का लेवल है और यहाँ तक आता है दो सौ नौ रुपए के आसपास का लेवल आता है। वो मैंने वीकली चार्ट लगा रखा था, तो वीकली चार्ट पे आपको क्लोजिंग बेसिस पे देखना था, दो सौ एक रुपए के ऊपर निकलता है। डेली चार्ट है, डेली चार्ट पे अगर यहाँ पे आएगा तो एक बार को यहाँ पे सेलिंग प्रेशर दोबारा आपको देखने को मिल सकता है मार्केट में, क्योंकि यहाँ पे कंसोलिडेट होके गिरा था, यहाँ पे सेलिंग प्रेशर क्रिएट हुआ था, तो दोबारा भी यहाँ पे क्रिएट होता हुआ नजर आ सकता है। यहाँ पे प्राइस एक्शन देख के आप सेलिंग की पोजीशन बना सकते हो। बाय कहाँ करें मार्केट में? जो इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं या पोजीशन बनाते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग का मैं एनालिसिस यहाँ पे आपको बताऊंगा आज का, बट अभी हम ओवरऑल एनालिसिस सीख रहे हैं, ओवरऑल मार्केट किस डायरेक्शन में जा सकता है। Natural Gas का अप्रैल फ्यूचर है। अभी देखो ये बुलिश इंगल्फिंग के आसपास कहीं ना कहीं आ चुका है, तो अभी शॉर्ट की पोजीशन यहाँ पे कहीं नहीं बनानी है आपको, ठीक है। जो इंटरडे ट्रेडर है वो बना के चल सकते हैं, इंटरडे अलग रहेगा, पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए बता रहा हूँ, ओवरऑल वीक है। अगर आपको सेल ही करना है तो सेल आप इस मूविंग एवरेज के आसपास करेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। ये मूविंग एवरेज की जो लाइन है। मार्केट बुलिश कहाँ होगा? मार्केट जो बुलिश मुझे नजर आ रहा है, ओवरऑल जो बुलिश ऊपर की तरफ चलेगा, कब बिल्कुल ट्रेंड पलट जाएगा, तो मुझे लगता है ये जो लेवल है एक दो सौ दस रुपए का लेवल है और इसके बाद एक जो लेवल दो सौ बीस रुपए का मुझे नजर आ रहा है। ये मैंने वॉल्यूम प्रोफाइल यहाँ पे लगा रखी है, सबसे ज्यादा वॉल्यूम दो सौ दस रुपए के आसपास दिखाई दे रहा है, फिर एक लेवल यहाँ पे दिखाई दे रहा है दो सौ पांच रुपए के आसपास, ठीक है, और फिर यहाँ पे दिखाई दे रहा है दो सौ बीस रुपए के आसपास, सॉरी दो सौ पंद्रह रुपए के आसपास। तो मुझे लगता है एक बार को मार्केट ओवरऑल ओवरऑल अगर दो सौ बीस रुपए के ऊपर चलना स्टार्ट करे इस हफ्ते या उससे अगले हफ्ते, तो मार्केट ऊपर की तरफ ट्रैवल करके आराम से दो सौ चालीस, दो सौ साठ रुपए तक जा सकता है। अदरवाइज ओवरऑल मंदा ही रहेगा मार्केट, ठीक है। मार्केट ऊपर जाए दो सौ दस रुपए के आसपास जाए तो शॉर्ट की पोजीशन आप बना के चलें, छोटा सा स्टॉप लॉस देके प्राइस एक्शन देख के वहां पे, और ये ब्रेक लो भी ब्रेक होता है तो आपको मैंने लेवल्स बता दिए इस वीडियो में के स्टार्टिंग में। अभी आप यहाँ पे देखो ये जो हाई मार के आया था, हाई लगाया था इसने दो सौ चालीस रुपए का, तो यही एक इमीडिएट रेसिस्टेंस की तरह वर्क करेगा दो सौ चालीस रुपए के आसपास का लेवल। और इंट्राडे में अगर मैं आपको बताऊं इंट्राडे में क्या पोजीशन आप बना सकते हैं, डेली चार्ट है, मैं वन आवर के चार्ट पे आ जाता हूं। वन आवर के चार्ट पे देखो आज ये गैप डाउन ओपन हुई थर्ड ऑफ अप्रैल को और ये लो काट के नीचे जा रहा है। अभी देखो इसने मार्केट में लाइव एनालिसिस करते करते ये लो ब्रेक कर दिया है, तो अभी आपको पता चल रहा है ओवरऑल लो ब्रेक कर रहा है तो और नीचे जाएगा। ये इसने क्या करा, सेम डे का लो भी ब्रेक कर दिया, प्रीवियस डे का लो भी ब्रेक कर दिया, जो डबल बॉटम बना रखा था इसने ये भी ब्रेक कर दिया। तो स्टॉप लॉस कहीं ना कहीं अगर जिनके जिन्होंने यहाँ पे बाई की पोजीशन बनाई थी जिनके यहाँ पे लगे हुए होंगे स्टॉप लॉस और वो स्टॉप लॉस कट रहे होंगे, यानी कि लॉस में पोजीशन वो बेच रहे होंगे, तो और नीचे सेलिंग प्रेशर यहाँ से क्रिएट हो सकता है। कहाँ तक जाएगा मार्केट, अभी देखो यहाँ पे इमीडिएट सपोर्ट कहाँ पे नजर आ रहा है। इसके नीचे अगर आप देखोगे ये जो कैंडल बनी थी, इस कैंडल का लो था 163.40, तो इमीडिएट लेवल आपका यही नजर आएगा, एक इस कैंडल का लो 169.50 और उसके बाद 163। तो ओवरऑल वीकनेस हावी है मार्केट पे आज। वन आवर के 15 मिनट के चार्ट पे चले तो 15 मिनट के चार्ट पे भी अगर आप ध्यान से देखो कंसोलिडेट होके गिर रहा है, इस रेंज में चल रहा था, लगातार कंसोलिडेट हुआ, अब यहाँ ये लो ब्रेक कर रहा है, तो यहाँ पे शॉर्ट की पोजीशन बनती है। बाय कहाँ करें, बाय तो अभी बन नहीं रहा। अगर आप देखो बाय बनेगा तो 165 रुपीज, 163 से 165 के आसपास कोई प्राइस एक्शन देख के कोई ब्रेकआउट होता है तो वहां पे आप अपनी बाई की पोजीशन बना सकते हो, अदरवाइज बाई की पोजीशन इसमें नहीं बन रही, बन रही आज की डेट में। ऊपर की तरफ जो स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है तो वो दो सौ पंद्रह रुपये का है, नीचे की तरफ एक सौ तिरसठ रुपये का सपोर्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट है मार्केट में। Natural Gas में ओवरऑल ट्रेंड वीक है इस हफ्ते का भी, जैसा नजर आ रहा है, जैसा खुला है मार्केट। तो कोशिश करिए अपने स्टॉप लॉस स्ट्रिक्ट रखें मार्केट में, विदाउट स्टॉप लॉस बिल्कुल भी ट्रेड ना करें। जो लोग ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं पुट में पोजीशन बनाएं जिनमें वॉल्यूम हो एट द मनी ऑप्शंस में। और जो लोग ऑप्शन मास्टरी सीखना चाहते हैं वो नीचे दिए हुए कोर्स पे एनरोल करा सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन है। अगर आप इस चैनल पे अभी तक न्यू हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। टाइम टू टाइम मैं कोशिश करता हूं अपना एनालिसिस आपके साथ शेयर करता रहूं। अगर आपके इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर। Thank you so much for watching this video.
It's not a game, it's a rage thing.